दोस्तो लीमर मेडासकर में पाई जाने वाले छोटे वानरकुल के पिराणे हैं यह इस्ट्रप्स राइनी उपकुल के वानर है जो मेडासकर के मूल निवासी है दोस्तो इंदमासागर में अफरीका के पूर्वी तट पर इस्तित एक मेडासकर दीप है यह विश्व का चोथ भी मिलता जुलता होता है यह जीव दशकों से इस दीप पर राज कर रहा है इस दीप पर लीमर की लगबक्सों से भी ज्यादा पिरजातियां पाई जाती हैं लीमर पेड़ों पर रहना ज्यादा पसंद करते हैं और यह ज्यादा तर फल खाकर ही जीते हैं फलों के अलावा य सोटे जीव कीडे मकोडे और खटमलों को वी खा लेते हैं दोस्तों ये ज्यादा तर समु भी कई तरह के समवाद करते हैं यह इनके संचार का एक पिर्मुक माध्यम होता है लीमर के हाथ और पैर काफी हद तक इनसानों जैसे होते हैं यहां तक कि इनके फिंगर पिरेंट्स भी होते हैं दुनिया में सबसे छोटे लीमर का वजन लगबग 10 गिराम होता है दोस्तों लीमर का वजन और आकार इसकी पिढ़ जातियों के अनुसार अलग अलग होता है माधा लीमर अपने बच्चे को अपने मुँ में दबा कर रखती है जब तक कि वह बच्चे अपनी मा की पीट पलटकने लायक नहीं हो जाता है दोस्तों कई लीमर लंबे समय तक बिना खाई भी रह सकते हैं और मोटी पूछ वाले लीमर लगबग 8 महिनों तक बिना खाई रह सकते हैं दोस्तों लीमर की सूंगने की शक्ति बहुत तेज होती है और रात के वक्ति आंदेरे में भी यह साथ देख सकता है काले और सफेद रंग वाले लीमर की पूछ काफी लंबी वे धारीदार होती है जबकि इसकी आंके बड़ी होती है दोस्तों लीमर को दुनिया का सबसे पुराना प्राइमेट माना जाता है लीमर की कहानी इंसानों से बहुत स साल पहले लगबग सत्तर मिलियन साल पहले शुरू हुई थी यह एक ऐसी दुनिया थी जब लीमर जैसे जानवर गिरह के पहले प्राइमेट डाइनासोर के साथ अफरीका में घूमते थे व्यग्यानी को का मानना है कि लगबग 65 मिलियन साल पहले लीमर हिंद मासागर में त हैं जिने हम आज देख सकते हैं दोस्तों विश्व लीमर दिवस हर साल अक्टूबर के आखरी शुकुरवार को मनाया जाता है और विश्व लीमर महुस्व अक्टूबर के पहले सक्ता में मनाया जाता है लीमर और मैडासकर के बारे में सब कुछ जानने के लिए इस दिन का सब्सक्राइब को दोस्तों पता आपको असानी से चल जाए वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों